बच्चों, आपके सामने सौ शब्द प्रति मिनट गति का डिक्टेशन दे रहा हूँ। <clears throat> यस, स्टार्ट। कहते हैं कि राजनीति में एक हफ्ते का समय काफ़ी लंबा होता है, लेकिन महाराष्ट्र के उथल पुथल भरे राजनीतिक परिदृश्य में आधा हफ्ता भी बहुत है। <clears throat> पिछले मंगलवार को शरद पवार ने घोषणा की कि वह राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रमुख के रूप में अपने पद से हट रहे हैं। इस घोषणा से महाराष्ट्र और राष्ट्रीय राजनीति में हलचल मच गई <clears throat> तथा इसके कारणों और परिणामों के बारे में अटकलें लगाई जाने लगी। इससे यह अंदाज़ा लगाया गया कि इसकी इसने उनके भतीजे अजीत पवार के लिए रास्ता खोल दिया, जो अपने गुट के साथ भाजपा से जुड़कर <clears throat> मुख्यमंत्री बनने के अपने लक्ष्य से हटे नहीं हैं। लेकिन पता चला कि शरद पवार का उत्तराधिकारी चुनने के लिए बनाई गई कमेटी ने उनके इस्तीफे को खारिज कर दिया। तीन दिन बाद <clears throat> बयासी वर्षीय शरद पवार ने कमेटी की रिपोर्ट और जनभावना का हवाला देते हुए इस्तीफा वापस ले लिया। भारत का राजनीतिक <clears throat> इतिहास इस्तीफे और उसकी वापसी से भरा पड़ा है। महत्व समय और राजनीतिक परिस्थिति का है। अब अटकलें ये हैं कि चतुर मराठा बाहुबली ने <clears throat> अजीत पवार को प्रभावी रूप से अलग थलग कर उनको, उनकी महत्वाकांक्षाओं को धता बता दिया है। शरद पवार की राजनीतिक चाल ही ऐसी है कि अजीत पवार को सशक्त और अशक्त बनाने के दोनों सिद्धांत विश्वसनीय और निराधार हो सकते हैं। यहाँ तक कि रीलेट जैसे जुड़े जुए के खेल में रूसियों को मात देने वाली क्रोएशियाई <clears throat> प्रतिभा को भी पवार की राजनीति को विश्लेषित करने में <clears throat> परेशानी होती है। अपने करियर की शुरुआत में ही पवार ने दुस्साहसिक महत्वाकांक्षा <clears throat> प्रदर्शित की थी। वर्ष 1978 में युवा पवार ने अपने गुरु श्री चौहान के फरमान पर महाराष्ट्र में वसंत दादा पाटिल की सरकार गिरा दी थी और विभिन्न पार्टियों का <coughs> गठबंधन तैयार कर अड़तीस साल की उम्र में महाराष्ट्र के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री बने थे। 1980 में सत्ता से बेदखल होने पर पवार ने महाराष्ट्र के हर ज़िले का दौरा किया और किंवदंती है कि <clears throat> वह महाराष्ट्र के दो सौ अट्ठासी विधानसभा क्षेत्रों के राजनीतिक कार्यकर्ताओं को <clears throat> उनके नाम से जानते पहचानते हैं। जमीनी हकीकत से यह जुड़ाव पवार की ताकत के लिए अहम है। <clears throat> उनका यह कौशल चार दशक बाद काम आया था, जब उन्होंने प्रवर्तन निदेशालय से जुड़े एक मामले में लगाए गए आरोप का इस्तेमाल करते हुए भाजपा को <coughs> बहुमत पाने से रोक दिया था। उन्होंने अजित पवार द्वारा भाजपा के साथ सरकार बनाने के <clears throat> प्रयास पर भी रोक लगाई। भले ही राजनीतिक गलियारों में कहा जाता है कि इससे पवार की मंजूरी थी। फिर उन्होंने महाविकास अघाड़ी के गठबंधन के लिए शिवसेना, राकंपा और कांग्रेस का एक अभूतपूर्व गठबंधन बनाया। विडंबना यह है कि उनकी पार्टी में कई लोग मानते हैं कि अजित पवार भाजपा के गठ साथ गठबंधन बनाने के साथ राकंपा को तोड़ने के लिए तैयार है और इसलिए अटकलों का बाजार गर्म है। रणनीतिक स्वायत्तता के <clears throat> विचार को शरद पवार ने तब अपनाया था जब भू राजनीति में इसका चलन भी नहीं था और जो कांग्रेस के आला कमान की संस्कृति से बहुत अलग था। दरअसल चंद्रशेखर के साथ उनकी दोस्ती 1990 में राजीव गांधी के साथ परेशानी में डाल दिया। पवार की विभिन्न दलों के नेताओं के साथ मित्रता रही, चाहे वह दक्षिण में जयललिता या करुणानिधि रहे हों और उत्तर में शेख अब्दुल्ला या बादल। हालाँकि उनकी पार्टी पहले कांग्रेस एस और अब राकांपा ने शायद ही कभी रिकॉर्ड बनाए हों, पर पवार ने अपनी पार्टी के चुनावी प्रोफाइल से ज़्यादा दम दिखाया। दशकों तक पवार संभावित प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के उपनाम को बरकरार रखा।
यह इसलिए कि <clears throat> राजनीति, व्यापार, खेल और समाज में व्यापक नेटवर्क के साथ उन्हें प्रशासन में महारत हासिल है और वह उदारीकरण के समर्थक हैं। पवार की राजनीति की व्याख्या करने के लिए उनके व्यक्तित्व के लचीलेपन को समझने की आवश्यकता है। उन्नीस सौ निन्यानवे में वह सोनिया गांधी के <clears throat> विदेशी मूल के मुद्दे पर कांग्रेस से अलग हो गए और राकांपा बनाई। इसके बाद उन्होंने उन्नीस सौ निन्यानवे में महाराष्ट्र में कांग्रेस के साथ गठबंधन किया और फिर 2004 में यूपीए के सदस्य के रूप में केंद्र में मनमोहन सिंह सरकार में शामिल हो गए। हाल की घटनाओं ने <clears throat> उन्हें सुर्खियों में ला दिया। अप्रैल की शुरुआत में पवार ने विपक्षी नेताओं से खुद को अलग कर लिया, खासकर कांग्रेस से, और यह कहा कि उन्होंने गौतम अडानी की कंपनियों पर हिंडनबर्ग रिपोर्ट पर जीपीसी की मांग के बारे में सहयोगियों ने राय साझा नहीं की। यह सच है कि पवार ने राजनीतिक क्षेत्र में कारोबार <coughs> नेताओं पर निशाना साधने से किनारा कर लिया है। अटकलों को हवा देने वाली बात यह कि बयान जारी करने के साथ कुछ हफ्ते बाद पवार ने अदानी से मुलाकात भी की। घटनाओं का, घटनाओं और कथनों का राजनीतिक संदर्भ महत्वपूर्ण है। हफ्तों से मीडिया मंत्रालय में फेरबदल की अटकलों से घिरा हुआ है। शिंदे के नेतृत्व वाली सरकार के गठबंधन पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला लंबित है। शिंदे के नेतृत्व वाली शिवसेना और <clears throat> भाजपा के बीच भी महाराष्ट्र की कमोर 1924 के चुनावों की बहुत ज़्यादा हो रही है। महाराष्ट्र में लोकसभा की 48 सीटें हैं और राज्य का चुनावी गणित भाजपा के मिशन 2024 की योजना में मायने रखता है। भाजपा ने मिशन महाविजय का नारा गढ़ा है और 45 सीटों का लक्ष्य निर्धारित किया है। यहाँ तक कि C voter India Today poll ने भी भाजपा को एमवीए गठबंधन से पीछे रखा है। स्पष्ट है कि एमवीए और एनडीए के बीच का अंतर ग्रामीण और मराठा वोटों का है। आकलन <clears throat> यह है कि मराठा को उन वोटों के लिए राकांपा के साथ गठबंधन करने की जरूरत है।
ऐसे में राकांपा नेताओं पर जाँच एजेंसियों का दबाव बढ़ाया जा सकता है और सत्ता में हिस्सेदारी का विकल्प भी दिया जा सकता है और <clears throat> वोट बैंक की चाबी शरद पवार के पास है। कहा जाता है कि पवार की बेटी और बारामती <clears throat> सांसद सुप्रिया सुले ने दो राजनीतिक भूकंपों की भविष्यवाणी की थी, एक महाराष्ट्र में और एक दिल्ली में। जाहिर तौर पर पहला शरद पवार का इस्तीफा और वापसी था, अब दूसरे भूकंप का इंतजार है। धन्यवाद।